हेलो स्टूडेंट, मैं इसके साथ स्वागत करता हूं आपका मैथ्स की इस वीडियो में। जैसा कि स्टूडेंट आपका जो है सत्रह फरवरी का मैथ का एग्ज़ाम जो है वह समाप्त हो गया है, ठीक ना। और इसका answer key जो है हम आपके सामने लेकर आए हैं। ये सेकेंड शिफ्ट का है, फर्स्ट शिफ्ट का हम answer key जो है वह डाउनलोड वो जो है आपको दे दिया गया है। तो उसे अभी आप जो जो स्टूडेंट फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम दिया है उसे वो वीडियो के बारे में बता दीजिएगा ताकि उसे जो है वह मिला सके जी कितना सही है। तो आइए देखते हैं इसमें। तो आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह कहता है के के किस मान के लिए द्विघात समीकरण नौ x square plus three k x plus four के मूल समान होंगे। मूल समान कब होते हैं? जब विभेजक की वैल्यू जीरो होता है। तो b square minus four a c बराबर क्या हो जाना चाहिए? जीरो। तो थ्री के स्क्वायर मतलब कि nine k s nine k square हो जाएगा माइनस फोर ए सी या फिर बराबर फोर ए सी कर लेते हैं। तो फोर ए की वैल्यू कितना है? नाइन है और सी की वैल्यू कितना है? फोर है। तो इस तरह से आपका ये हो जाएगा नाइन से नाइन जो हो जाएगा वह कट जाएगा, तो के की वैल्यू हो जाएगा प्लस माइनस फोर। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये आपका आंसर हो जाएगा प्लस माइनस फोर। तो ए का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या टू। प्रश्न संख्या टू में कहता है एक्स माइनस वाई बराबर छः है और x square plus y square बराबर तीस है, तो एक्स वाई का मान क्या होगा? तो इसमें x plus x minus y, x minus y का होल स्क्वायर जो होता है वह क्या होता है? X square plus y square minus two x y ये होता है। तो इसमें देखिए एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा फिर छत्तीस, क्योंकि ये छः दिया गया है और x square plus y square आपको दिया गया है कितना तीस, तो माइनस टू एक्स वाई, तीस को इधर लाएंगे घटा देंगे छः हो जाएगा और छः दो से कर जाएगा तीन, तो एक्स वाई की वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका आंसर हो जाएगा, दो का सी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन में कहता है कि द्विघात समीकरण इतना के मूल होंगे। तो इसमें आपको क्या करना है, मूल निकाल देना है। तो मूल निकालना है तो इसमें जो आपका मूल हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर है, वाई स्क्वायर है, फिर plus three y minus eighteen बराबर जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप डिफरेंस देखिएगा जी कितना का डिफरेंस है, थ्री बाई थ्री का डिफरेंस होना चाहिए और गुना करके कितना आना चाहिए तो माइनस अट्ठारह होना चाहिए। तो छः थ्री अट्ठारह जाएगा तो वाई स्क्वायर हो जाएगा प्लस सिक्स वाई हो जाएगा माइनस थ्री वाई हो जाएगा और ये माइनस एट्टीन हो जाएगा बराबर जीरो। तो यदि आप वाई इसमें से कॉमन लेते हैं तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगा, वाई प्लस सिक्स और फिर एक, एक हो जाएगा आपका वाई माइनस थ्री, तो एक हो जाएगा वाई की वैल्यू थ्री और एक हो जाएगा माइनस सिक्स, तो एक हो जाएगा प्लस में थ्री और एक हो जाएगा आपका माइनस में सिक्स। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका आंसर हो जाएगा, तो तीन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या चार को देखते हैं।
प्रश्न संख्या चार में कहता है कि द्विघात समीकरण x square plus x plus five के मूलों की प्रकृति है। मूलों की प्रकृति निकालने के लिए हम लोग विवेचक निकालते हैं। बी स्क्वायर तो बी स्क्वायर वन का square one minus four A C तो फोर गुने ए की वैल्यू कितना है वन और सी की वैल्यू है फाइव, तो वन माइनस क्या हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा माइनस उन्नीस। अब माइनस में आ गया, इसका मतलब कि मूलों का अस्तित्व नहीं है, तो अवास्तविक हो जाएंगे, ठीक है ना, क्या हो जाएंगे अवास्तविक, ये नहीं होंगे। तो चलते हैं अब अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या फाइव, निम्नलिखित में कौन समांतर श्रेणी नहीं है, कौन समांतर श्रेणी में नहीं है ये आपको देखना है। तो इसमें आप देख लीजिए कि रूट टू है ये, ठीक है ना। यहाँ पर देखते हैं कि एक का स्क्वायर है, फिर फाइव का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होता है, फाइव का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा और सेवन का उनचास हो जाएगा। तो ये कितने का डिफरेंट है, चौबीस का डिफरेंट में है, तो ये ए पी में है। यहाँ पर देखिए कि माइनस ये प्लस चार किया गया है, इसमें प्लस चार किया गया तो ए पी में है। अब यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो यहाँ पर ये देखिए एक गुना के रूप में है, तो इसलिए ए पी में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है पाँच का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सिक्स। प्रश्न संख्या सिक्स में कहता है यदि किसी श्रेणी का एनवा पद इतना है तो उसका सार्वंतर क्या होगा। एनवा पद दे दिया है तो पहला पद हम निकाल लेते हैं, तो पहला पद क्या हो जाएगा, एन के जगह पर वन डाल देंगे तो फाइव माइनस थ्री बराबर टू, और दूसरा पद जो हो जाएगा वह एन के जगह पर टू डाल देंगे तो माइनस वन हो जाएगा। अब डी सार्वंतर क्या होता है, A two minus A one, तो माइनस वन माइनस टू बराबर माइनस थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये आंसर हो जाएगा, सिक्स का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सेवन। प्रश्न संख्या सेवन में कहता है कि कौन सा पद जो है वह शून्य है, तो ए ए एन बराबर जीरो हो गया, ए एन इसका क्या हो गया जीरो, और ए एन का formula A plus N minus one into D होता है, तो ए हो गया इक्कीस प्लस एन माइनस वन, तो एन की वैल्यू नहीं मालूम है, और इंटू डी और डी हो जाएगा, उसके बाद डी इसमें कितना है तो देख लीजिए माइनस तीन हो जाएगा, माइनस तीन बराबर जीरो। इस तरह से एन माइनस वन बराबर हो जाएगा माइनस इक्कीस बटा में माइनस थ्री, तो ये सेवन से कट जाएगा तो एन की वैल्यू हो जाएगा आपका एट। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी जो है आपका आंसर हो जाएगा, तो सेवन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या एट। प्रश्न संख्या एट में कहता है कि समांतर श्रेणी इतना का कौन सा चौथा पद क्या है, तो इसमें चौथा पद पूछा जा रहा है, तो रूट सेवन है ये। फिर आप इसको देखिए रूट से बाहर निकालिएगा तो ये दो रूट सेवन हो जाएगा, फिर ये आपका हो जाएगा थ्री रूट सेवन, तो इस तरह से चौथा क्या हो जाएगा फोर रूट सेवन हो जाएगा, और फोर रूट सेवन तो चार चौक सोलह और सोलह सत्ते एक सौ बारह हो जाता है, तो रूट अंडर एक सौ बारह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तो एट का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन। प्रश्न संख्या नाइन में कहता है कि two by three A two किसी समांतर श्रेणी के तीन क्रमागत पद है, ए का मान क्या होगा। तीन क्रमागत पद है तो दूसरा पद माइनस तो ए माइनस दो बटा तीन बराबर तीसरा पद में से दूसरा पद घटाने पर ये बराबर होना चाहिए। तो इस तरह से ए इधर आ जाएगा तो कितना ए हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। फिर ये दो बटा तीन हो जाएगा, प्लस हो जाएगा तो दो तीन छः दो आठ बटा तीन हो जाएगा और ये दो से कर जाएगा चार, तो ए की वैल्यू कितना हो गया चार बटा तीन। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी जो है आपका चार बटा तीन हो गया। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो है वह चार बटा तीन हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या दस। प्रश्न संख्या दस में कहता है कि यदि समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए और सार्व अंतर डी है तो उसके प्रथम एन पदों का योगफल क्या होगा। तो एन पदों का योगफल होता है n by two into two a plus n minus one into d. तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका आंसर हो जाएगा, दस का सी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या ग्यारह, और ये जो क्वेश्चन कोड है इसका आई है, ठीक ना, इसको ध्यान रखिएगा। जिसका आई होगा वो तो डायरेक्ट मिला लीजिएगा और जिसका क्वेश्चन कोड आई नहीं होगा वो देख लीजिएगा, क्वेश्चन दे करके मिला लीजिएगा। अगला कहता है यदि किसी बारंबारता सारणी का माध्य सत्ताईस है और माध्यिका तैंतीस है तो बहुलक क्या होगा। तो बहुलक बराबर जो हो जाता है वो आपको मालूम होना चाहिए कि थ्री माध्यिका तो थ्री गुने तैंतीस माइनस टू माध्य होता है, तो टू गुने माध्य कितना है सत्ताईस, तैंतीस दिया आपका निन्यानवे हो जाएगा और सत्ताईस दूना चौवन, ये घटा दीजिए तो इस तरह से आपका जो हो जाएगा वह फोर्टी फाइव आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ग्यारह का जो है ऑप्शन नंबर सी आपका फोर्टी फाइव आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या बारह कहता है कि असंभव घटना की प्रायिकता होती है, तो असंभव घटना की प्रायिकता कितना होती है, जीरो होती है, तो बारह का हो जाएगा आपका सी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या तेरह कहता है कि पी ई किसी घटना ई की प्रायिकता हो तो निम्नलिखित से कौन सही है। तो निम्नलिखित में से कौन सही है, तो वह जो होगा सी हो जाएगा, क्योंकि किसी चीज़ का प्रायिकता जो होता है वह जीरो से बड़ा या बराबर होता है, किंतु एक से छोटा या बराबर होता है। एक से बड़ा भी नहीं हो सकता है, जीरो से छोटा भी नहीं हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तेरह का। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या फोर्टीन। प्रश्न संख्या फोर्टीन में कहा जाता है यदि किसी खेल के जीतने की प्रायिकता जीरो पॉइंट चार है तो हारने की प्रायिकता क्या होगा। ऐसे ही प्रश्न फर्स्ट शिफ्ट में ही पूछे गए हैं। सेम आपका जो फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया है अंक चेंज करके बहुत सारे प्रश्न को सेकेंड शिफ्ट में ही पूछे गए हैं। तो इसके हारने के चांस कितना हो जाएगा, तो one minus zero point four तो हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है आपका आंसर हो जाएगा, चौदह का सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या पंद्रह कहता है कि दो सिक्कों की युगपद उछाल में एक भी शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता है। तो दो सिक्कों के युगपद उछाल में एक भी शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता है। तो देखिए दो सिक्का है मतलब तो कुल कितने परिणाम हो जाएंगे, तो चार हो जाएंगे, ठीक ना। अब कहा जा रहा है कि एक भी शीर्ष नहीं आने का, तो एक भी शीर्ष मतलब नहीं आने का तो एक ही हो सकता है, तो एक बटा चार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सिक्सटीन।
प्रश्न संख्या सिक्सटीन में कहता है कि निम्नलिखित में कौन किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। तो एक से अधिक जो होगा वह किसी घटना की प्रायिकता नहीं होगा, तो 1.5 हो गया, तो ये 1.51 से अधिक हो गया, इसलिए किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती, तो 16 का बी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 17 में कहता है अंतःस्पर्श करने वाली दो वृत्तों की कितने उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं होती है। तो जब अंतःस्पर्श करती है, अंतःस्पर्श करने वाली दो वृत्तों की, तो देखिए अंतःस्पर्श करने वाली ये हो गया, तो इसका जो उभयनिष्ठ हो जाएगा वो एक हो जाएगा। लेकिन अगर कहा जाए कि अंतःस्पर्श करने वाली दो बिंदुओं पर कहा जाता तो कितने हो जाते हैं आंसर इसके, दो हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर केवल अंतःस्पर्श कहा जा रहा है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो सत्रह का ए हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या एटीन। प्रश्न संख्या एटीन में कहा जा रहा है कि x square plus one by x square बराबर चौदह है, तो x plus one by x का वैल्यू क्या होगा। तो इसको हम लिख सकते हैं x square plus one by x square plus two x square गुने एक्स गुने वन बाई एक्स बराबर आपका फोर्टीन, और ये जो प्लस में दो आया है, ठीक ना, इधर भी आपको माइन प्लस में दो करना होगा तो सिक्सटीन हो जाएगा। इस तरह से सिक्सटीन का जो वर्गमूल हो जाएगा वह कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक ना। तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी जो है अठारह का ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा अठारह का। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। उन्नीस में देखिए, उन्नीस में कह रहा है कि समांतर श्रेणी दो छः दस के प्रथम ग्यारह पदों का योगफल क्या होगा। तो ग्यारह पदों का योगफल तो फॉर्मूला लगा लेंगे एन बाई टू, तो ग्यारह by two into two A, तो दो दूना चार हो जाएगा, प्लस एन माइनस वन, तो ग्यारह माइनस एक कितना हो जाएगा दस, और गुने n minus one into d, तो डी की वैल्यू कितना है, तो देखिए चार ऐड होते गया तो चार हो जाएगा। इस तरह से ये हो जाएगा एलेवन बाई टू गुने ये हो जाएगा आपका चालीस और चार चौवालीस, इसको काट दीजिएगा तो कैसे कर जाएगा बाईस से, अब बाईस में ग्यारह से गुना कर दीजिएगा दो सौ बयालीस हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है आपका बी हो जाएगा, उन्नीस का जो है आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या बीस। प्रश्न संख्या बीस में कहता है यदि किसी अर्धगोले की त्रिज्या आर हो तो उसके संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा। तो अर्धगोले का त्रिज्या इतना है और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल हो जाता है वो हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. यदि वक्र पूछा जाता है तो टू पाई आर स्क्वायर, कुल पूछा जाएगा तो थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या इक्कीस कहता है बिंदु दो कॉमा माइनस दो और माइनस दो कॉमा दो को मिलान रेखाखंड का मध्य बिंदु, तो x one plus x two, दो और माइनस दो को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो बटा दो, ये जीरो बटा दो हो जाएगा, comma y one plus y two, तो ये भी जीरो बटा दो, तो इससे zero comma zero option number B हो जाएगा। इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या बाईस कहता है कि यदि किसी त्रिभुज का केंद्रक थ्री कॉमा जीरो है, उसके दो शीर्ष इतना है तो तीसरा शीर्ष क्या होगा। तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा x one plus x two, तो दो प्लस एक और तीसरा मान लीजिए कि एक्स है, बटा में क्या हो जाएगा तीन, बराबर एक्स की वैल्यू इसमें कितना है तीन, तो इस तरह से आपका ये दो आई क्या हो जाएगा तीन प्लस एक्स बराबर हो जाएगा ये तीन तीन नौ, तो एक्स की वैल्यू कितना आ गया छः। तो एक्स की वैल्यू इसमें देख लीजिए किस ऑप्शन में छः है। अगर वाई की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो वाई की वैल्यू निकाल लेंगे, तो थ्री प्लस तो माइनस फोर प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, बटा वाला थ्री को इधर ले आते हैं तो थ्री जीरो से गुना करेंगे जीरो ही हो जाएगा, तो y की वैल्यू कितना हो जाएगा वन, तो सिक्स और वन ऑप्शन नंबर सी में है। तो इस तरह से बाईस का जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तेईस। कर यदि किसी त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक इतना है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा one by two into x one, x one की वैल्यू कितना है जीरो, तो सभी क्या हो जाएंगे जीरो हो जाएंगे, plus x two four into y three minus y one, y three कितना, y three one minus y one, तो वन माइनस जीरो तो वन ही हो जाएगा, और प्लस में फिर एक्स थ्री, तो एक्स थ्री भी क्या है जीरो है, तो बात खत्म हो गया। तो ये वन बाई टू गुने फोर, ये कट कर क्या हो जाएगा टू आ जाएगा। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है आपका आंसर हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या चौबीस। कहता है कि बिंदु इतना और इतना के बीच की दूरी क्या हो जाएगा, तो root under x two minus x one तो माइनस पाँच और माइनस माइनस ये प्लस वन हो जाएगा, तो माइनस चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, plus y two minus y one तो सात में से तीन गया तो कितना हो जाएगा चार का स्क्वायर सोलह। तो इस तरह से हो जाएगा आपका रूट अंडर बत्तीस, तो रूट अंडर बत्तीस जो हो जाएगा वो आपका आ जाएगा चार रूट दो, वर्गमूल करने पर चार रूट दो हो जाएगा, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चौबीस का हो जाएगा बी। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या पच्चीस। प्रश्न संख्या पच्चीस में कहता है कि दो बिंदु x one comma y one और x two comma y two को रेखाखंड एम वन अनुपात एम टू में अंतर विभाजित करने पर बिंदु के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, तो एम वन एक्स टू, ठीक ना, ये हो जाएगा m x two plus n x one बटा एम प्लस एन और m one y two plus n, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या छब्बीस। प्रश्न संख्या छब्बीस में कहता है यदि किसी शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 880 सेंटीमीटर स्क्वायर है और त्रिज्या 14 सेंटीमीटर है तो उसकी तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर आपको त्रिज्या दे दिया गया है, आर दे दिया गया है 14 सेंटीमीटर और शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल 880, इसका वक्र पृष्ठ का pi r S pi r l होता है, तो पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, आर की वैल्यू कितना है चौदह और तिर्यक ऊंचाई एल नहीं मालूम है, एल निकालना ही है, बराबर हो जाएगा आपका 880। ये आपका कर जाएगा सात दूना चौदह, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस में बीस से गुना कीजिएगा ये हो जाएगा, एल की वैल्यू कितना आ गया बीस, तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा छब्बीस का ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सत्ताईस। प्रश्न संख्या सत्ताईस में कहता है समान ऊंचाई वाले दो बेलनों के आयतनों का अनुपात जो है नौ अनुपात सोलह है, तो उनके वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफलों का अनुपात कितना होगा।
तो इसमें जो आपको दिया गया है समान ऊंचाई क्या है, समान है, तो ऊंचाई समान पर आयतन क्या होता है, तो बेलन का जो आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है। इसका मतलब ये आर स्क्वायर का अनुपात दिया हुआ है, और जबकि वक्र क्षेत्रफल क्या होता है टू पाई आर एच, तो आर का अनुपात चाहिए केवल, तो इसका वर्गमूल कर दीजिए, नौ का वर्गमूल तीन और सोलह का हो जाएगा चार, तो तीन अनुपात जो हो जाएगा आपका चार हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या ट्वेंटी एट। इसमें कहा जा रहा है कि एक शंकु के पूर्ण सतह का क्षेत्रफल 18 मीटर स्क्वायर है और उसकी तिर्यक ऊंचाई शंकु के आधार की त्रिज्या की दुगनी है, तो शंकु के आधार का क्षेत्रफल करना है। शंकु के आधार का क्षेत्रफल निकालना है तो आपको त्रिज्या ज्ञात हो जाएगा, तो ये चीज़ आपको ज्ञात हो जाएगा। तो शंकु का जो पूर्ण सतह क्षेत्रफल है ये आपको दिया गया है 18 मीटर स्क्वायर। तो शंकु का जो कुल पृष्ठ होता है वह क्या होता है, तो pi R L plus pi R square, ठीक ना। और यहाँ पर आपको दिया गया है कितना, एटीन ये दिया गया है। साथ में कहा गया है कि तिर्यक ऊंचाई शंकु के आधार की त्रिज्या की दुगनी है, ठीक ना, मतलब कि एल जो है वह टू are के बराबर है। एल क्या है, टू are के बराबर है, या सीधा ये कहिए कि ये जो आपका त्रिज्या है वह किसके, एल के आधा है। तो यहाँ पर वैल्यू डाल देते हैं, बस आपका आंसर आ जाएगा। तो पाई यहाँ पर आप चाहे तो कॉमन भी ले सकते हैं, ठीक ना, और पाई आर भी कॉमन ले सकते हैं, पाई आर कॉमन लेंगे तो यहाँ पर सिर्फ बचेगा एल, और एल के जगह पर डाल देते हैं टू are plus इसमें बचेगा सिर्फ आर बराबर क्या हो जाएगा एटीन। तो इस तरह से आपका ये हो जाएगा पाई आर, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात डाल देते हैं, और ये हो जाएगा आपका टू are और एक थ्री आर हो जाएगा, तो गुने थ्री आर स्क्वायर हो जाएगा बराबर एटीन हो जाएगा। तो ये सिक्स से कट जाएगा और ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा इलेवन, ठीक ना। तो इस तरह से ये जो है उधर जा कर के आपका किसका वैल्यू निकालना है, शंकु के आधार का क्षेत्रफल निकालना है। तो आपका आर स्क्वायर जो आ गया, R square, R square, R square कितना आ गया, ये थ्री गुने सेवन, थ्री गुने सेवन अपॉन ग्यारह, और इसके शंकु के आधार पर पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई बाईस बटा सात, आर स्क्वायर के वैल्यू मालूम हो गया, तीन गुने सात बटा में ग्यारह, इसको काट दीजिए, सेवन सेवन कट गया, इलेवन टू जा ये हो गया और थ्री जा सिक्स हो गया, तो छः मीटर स्क्वायर जो है आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो अट्ठाईस का जो हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या उनतीस। प्रश्न संख्या उनतीस में कहते हैं दो गोलों के आयतनों का अनुपात इतना है, उनके संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर आयतन का अनुपात है तो गोला में जो होता है आर का क्यू होता है, इसका मतलब आर का आयतन कितना हो जाएगा तो दो अनुपात तीन हो जाएगा। अब हमको क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है, मतलब स्क्वायर कर दीजिए, तो दो का स्क्वायर चार और तीन का स्क्वायर नौ, तो चार अनुपात क्या हो जाएगा नौ हो जाएगा। इस से चार अनुपात नौ अनुपात ऑप्शन नंबर डी में है, तो उनतीस का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब देखते हैं प्रश्न संख्या तीस। प्रश्न संख्या तीस कहता है किसी गोले का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल इतना है तो गोले का व्यास क्या होगा। तो गोले का जो संपूर्ण पृष्ठ होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई की वैल्यू आपका हो जाएगा बाईस बटा सात आर स्क्वायर बराबर आपको क्या दिया गया है छः से सोलह दिया गया है।
तो ये हो जाएगा बाईस, ये से फोर हो गया। इसको आप काट सकते हैं, काट करके और आंसर ले आएगा। इसको चलिए काट देते हैं, आर स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगा बराबर कितना हो जाएगा, छः से सोलह गुने ऊपर चला जाएगा आपका सेवन और नीचे आपका जाएगा बाईस गुने चार। तो इस तरह से इसको अगर काटते हैं तो ग्यारह से अगर काटे तो ग्यारह दो से हो जाएगा और ये ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा, छः ग्यारह से छः छप्पन हो गया और ये चार दूना आठ से तो छप्पन, तो ये सात गुने सात आ गया। तो आर स्क्वायर की वैल्यू सात गुने सात मतलब आर की वैल्यू कितना हो जाएगा सेवन, तो आपका जो तीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या इकतीस। प्रश्न संख्या इकतीस में कहा गया है यदि त्रिघात बहुपद इतना है तो अल्फा बीटा गामा इसके तीन शून्यक दिए गए हैं, तो इसके तीन शून्यक दिए गए हैं तो बोला जा रहा है alpha beta beta gamma plus alpha gamma की वैल्यू क्या हो जाएगा। तो इसका जो वैल्यू हो जाता है वह हो जाता है सी बाई ए। क्या हो जाता है सी बाई ए, एक alpha plus beta plus gamma minus B by A और फिर सी बाई ए और माइनस डी बाई ए हो जाता है। इसका सी बाई ए हो जाएगा तो सी का हो जाएगा आपका एक्स का गुणांक माइनस थ्री और ए के हो जाएगा सिक्स, तो ये दो से कट जाएगा तो माइनस वन बाई टू आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इकतीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या बत्तीस। प्रश्न संख्या बत्तीस, प्रश्न संख्या बत्तीस में यदि इतना बहुपद के शून्य अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस वन और बीटा प्लस वन की वैल्यू पूछा जा रहा है। सबसे पहले तो इसको आप सही कर दीजिए, एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स और माइनस थ्री और माइनस फाइव माइनस एट हो जाएगा। अब इसको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आपका अल्फा बीटा प्लस में आ जाएगा बीटा, फिर प्लस में आपका ये अल्फा से यदि गुना कीजिएगा तो ये आपका हो गया वन से गुना कीजिएगा तो क्या हो जाएगा अल्फा प्लस वन। तो अल्फा इंटू बीटा होता है क्या, तो अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा आपका C by A, alpha plus beta minus B by A, तो सी बाई ए तो माइनस आठ हो जाएगा और ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा दोनों को मिलाकर माइनस बी बाई ए तो माइनस माइनस प्लस तीन हो जाएगा और ये प्लस वन हो जाएगा, तो फोर माइनस एट है तो इस तरह से बचेगा माइनस फोर। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका आंसर हो जाएगा बत्तीस का सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तैंतीस। प्रश्न संख्या तैंतीस में कहा जा रहा है कि यदि बहुपद x square plus p x minus q के शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो क्यू का मान क्या होगा। व्युत्क्रम होता है तो शून्यकों का गुणनफल कितना हो जाता है, वन हो जाता है। तो इस तरह से सी बाई ए, तो सी की वैल्यू है माइनस क्यू और अपटा में ए के वैल्यू वन हो जाएगा बराबर वन, तो क्यू बराबर क्यू क्या हो गया माइनस वन हो गया। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो तैंतीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या चौंतीस। प्रश्न संख्या चौंतीस कहता है निम्नलिखित से कौन एक द्विघात बहुपद है जिसके शून्यक माइनस दो और छः है। तो द्विघात बहुपद शून्य क्या होता है एक्स स्क्वायर माइनस, तो एक्स स्क्वायर X square minus alpha plus beta, तो अल्फ़ा प्लस बीटा दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा फोर एक्स प्लस आपका हो जाएगा अल्फ़ा बीटा, तो अल्फ़ा बीटा को गुना कीजिएगा तो माइनस ट्वेल्व, तो माइनस बारह, तो x square minus four x minus बारह, x square minus four x minus बारह, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका आंसर हो जाएगा, चौंतीस का ए हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या पैंतीस। प्रश्न संख्या पैंतीस में कहता है इतना और इतना के कितने हल हो सकते हैं, तो इसमें देखिए ए की वैल्यू कितना है दो और इसमें ए की वैल्यू कितना है सिक्स, इसमें बी की वैल्यू है माइनस थ्री और इसमें माइनस थ्री है, बी इसमें बी की वैल्यू माइनस नाइन है और इसमें जो है आपका टू है सी की वैल्यू, इसमें फाइव है। तो इस तरह से ये नाइन है तो थ्री थ्री कट गया और ये टू से थ्री भी कट गया। तो देखिए प्रथम दोनों बराबर है लेकिन ये बराबर नहीं है, तो इसका मतलब इसका कोई हल नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है पैंतीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या छत्तीस। प्रश्न संख्या छत्तीस में कहता है कि के के किस मान के लिए समीकरण इतना का अद्वितीय हल होगा। अद्वितीय हल होने का मतलब हो जाता है कि ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा में बी टू, तो इसमें है के बटा में आपका हो जाएगा इधर तीन बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, तो दो बटा एक, तो दो बटा एक मतलब दो हो गया, तो के इक्वल not हो जाएगा six, K equal not six option number B में है, तो छत्तीस का आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते अगले क्वेश्चन की ओर, प्रश्न संख्या सैंतीस, दो रैखिक समीकरणों के लेखाचित्र यदि समांतर हो तो हलों की संख्या क्या हो जाएगा, एक भी नहीं, हलों की संख्या कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, सैंतीस का ए। अब चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या अड़तीस कहता है कि अड़तीस वाई माइनस फोर बराबर जीरो का आलेख कैसी सरल रेखा होगी। देखिए y बराबर ये क्या हो गया फोर, और y बराबर फोर जब यहाँ से हो जाएगा ये किसके समांतर हो जाएगा, एक्स अक्ष के समांतर हो जाएगा, तो एक्स अक्ष के समांतर ऑप्शन नंबर ए अड़तीस का हो जाएगा ए आपका। आगे चलते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन। उनचालीस में कहा गया है कि यदि इतना बराबर इतना हो तो x और y की वैल्यू आपको बताना है। तो हल करके यहाँ पर टू एक्स है प्लस थ्री वाई बराबर है एलेवन और इधर है आपका two x minus four y बराबर माइनस चौबीस। इसको हल कीजिएगा, घटाने पर ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, तो कट जाएगा। ये सेवन वाई बराबर कितना हो जाएगा पैंतीस, तो सेवन फाइव जा में तो y की वैल्यू कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा। तो y की वैल्यू देख लीजिए ऑप्शन नंबर डी में ही केवल फाइव दिया गया है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा, एक्स निकालने की कोई जरूरत नहीं है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या चालीस। प्रश्न संख्या चालीस कहता है कि निम्नलिखित में से कौन द्विघात समीकरण नहीं है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये आपका द्विघात समीकरण हो जाएगा क्योंकि ये ऐसा है। फिर इसमें आप देखिए तो इसमें भी आपका ये जो हो जाएगा वो द्विघात समीकरण हो जाएगा और इसमें भी आपका द्विघात समीकरण हो जाएगा और यहाँ पर यदि देखते हैं तो यहाँ पर ये द्विघात समीकरण नहीं हो पाएगा क्योंकि आप यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर जो आएगा एक्स स्क्वायर के यहाँ के से कट जाएगा और जब कट जाएगा तो एक्स ये द्विघात समीकरण नहीं होंगे, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चालीस का। वो वाई अक्ष का समीकरण है। आगे चलते हैं, इकतालीस ऊपर कर लेते हैं क्वेश्चन को।
अब क्वेश्चन कहता है कि वाई अक्ष का समीकरण है, तो वाई अक्ष का समीकरण क्या होगा? तो वाई अक्ष पर कोई होगा तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी, क्योंकि वाई अक्ष पर है तो केवल वाई की वैल्यू होगी, एक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए, इकतालीस का ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या बयालीस की ओर। कहता है दो घनों के आयतनों का अनुपात एक अनुपात सत्ताईस है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो गया? तो ये क्यू का हो गया, तो एक अनुपात कितना हो जाएगा? तीन, और क्षेत्रफल में स्क्वायर होता है तो एक अनुपात क्या हो जाएगा? नौ। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है आपका आंसर हो जाएगा बयालीस का सी। आगे चलते अगले प्रश्न की ओर। कहता है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस में एक गोला जिसकी त्रिज्या टू are है उसका आयतन क्या होगा? गोला की त्रिज्या दिया गया है टू are, उसका आयतन बताना है। आयतन होता है four by three, four by three pi R cube, तो टू are का क्यू कर देंगे। अब इस तरह से टू are का क्यू क्या हो जाएगा? दो का क्यू आठ, आठ चौक बत्तीस, तो बत्तीस बटा में तीन पाई आर क्यू हो जाएगा। तो बत्तीस बटा में तीन pi R cube option number A हो जाएगा। फोर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या फोर्टी फोर की ओर। प्रश्न संख्या फोर्टी फोर कहता है कि यदि इतना एवं इतना का माध्य दस है तो एक्स का मान क्या होगा? माध्य जितना अंक होता है उसको जोड़ करके उतना से भाग दे दिया जाता है। तो ये आठ और छः चौदह, चौदह नौ कितना हो जाएगा आपका तेईस, तेईस और इस तरह से तेरह हो जाएगा छत्तीस। तो छत्तीस प्लस एक्स बराबर आपका हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच, दस बजे पचास। तो एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा? फोर्टीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो चौवालीस का हो जाएगा आप सब आपका ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न संख्या फोर्टी फाइव। प्रश्न संख्या फोर्टी फाइव में देख सकते हैं इसकी क्या निकालना है, तो माध्यिका निकालना है। माध्यिका निकालने के बाद इसे सबसे पहले हम इसको बढ़ते क्रम में लिख लेते हैं। तो छः है, फिर आपका आठ है और फिर आपका नौ है। छः है, फिर आठ है, फिर आपका नौ है। उसके बाद देखिए कि इसके बढ़ते क्रम में कौन है, पंद्रह है और फिर सोलह है, पंद्रह है और फिर सोलह है और फिर आपका अठारह है, फिर आपका इक्कीस है, बाईस है और पच्चीस है, इक्कीस है, बाईस है और पच्चीस है। कुल कितने अंक हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। यहाँ पर भी देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नहीं छूटा है। तो बीच वाला चार को इधर से हटा दीजिए और चार को इधर से हटा दीजिए, बीच में जो आ गया सिक्सटीन वही आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पैंतालीस का ऑप्शन नंबर ये। जो हम ऑब्जेक्टिव वीडियो बनाए थे उसमें सभी प्रश्न ये बताए गए हैं। आगे दिया गया है कि इसका बहुलक क्या होगा, तो जो सबसे ज़्यादा बार होगा वही इसका बहुलक हो जाएगा। पच्चीस है, एक दो तीन, तीन बार जो है पच्चीस दिया गया है। इसके अलावा जो है आप देख सकते हैं तेईस एक बार ही है, तो इस तरह से पच्चीस ही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो छियालीस का बी हो जाएगा। आगे चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सैंतालीस।
आंकड़े का परिसर क्या होगा? परिसर रेंज जिसमें सबसे बड़े मान को सबसे छोटे मान में से घटा दिया जाता है, तो इसमें जो सबसे बड़े मान है वह देख लीजिए, सबसे बड़े मान कौन है? बत्तीस। और बत्तीस में से सबसे छोटे मान, तो सबसे छोटे मान इसमें आपको छः दिखाई दे रहा है, तो सबसे छोटे मान छः को घटा देंगे, बत्तीस में से छः चला जाएगा तो कितना बचेगा? छब्बीस बचेगा। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सैंतालीस का सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या अड़तालीस कहता है कि 130 से 150 का वर्ग चिन्ह क्या होगा? वर्ग चिन्ह में क्या करते हैं, दोनों को जोड़ करके दो से भाग दे देते हैं। तो 130 और 150 को आप क्या करना है, जोड़ देना है, तो 280 हो जाएगा। 280 में दो से भाग दीजिए 140 हो जाएगा। अड़तालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 49। प्रश्न संख्या 49 में कहा जा रहा है यदि चार लगातार विषम संख्याओं का माध्य छः है तो सबसे बड़ी संख्या क्या है? ठीक है, यहाँ पर चार, यदि चार लगातार विषम माध्य संख्या, अगर पहला एक्स है तो अगला जो हो जाएगा आपका वह क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू विषम संख्या, फिर अगला विषम संख्या क्या हो जाएगा, एक्स प्लस फोर, फिर अगला विषम संख्या क्या हो जाएगा, एक्स प्लस सिक्स बराबर। तो इस तरह से एक दो तीन चार हो गया, चार लगातार विषम संख्या, हम पहला एक्स माने हैं, इसका माध्य छः है तो छः चौक क्या हो जाएगा, चौबीस। इस तरह से ये आपका हो जाएगा फोर एक्स प्लस चार और दो छः और छः बारह, तो बारह हो जाएगा, घट जाएगा तो कितना बचेगा, बराबर केवल बारह ही बचेगा। तो एक्स की वैल्यू हो जाएगा थ्री और थ्री प्लस सिक्स जो होगा ये सबसे बड़ी संख्या होगा, तो थ्री प्लस सिक्स कितना हो जाता है, नाइन। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये आंसर हो जाएगा, उनचास का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचास। कहता है क्या कि निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है? तो माध्य, बहुलक और माध्यिका ये तीनों जो होता है वह केंद्रीय प्रवृत्ति की मान होता है, परिसर नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका पचास का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न में कहा गया है इक्यावन में कि दो संख्याओं का मस सत्ताईस है, लस एक सौ बासठ में से एक संख्या चौवन है, दूसरी संख्या क्या होगा? तो दूसरी संख्या हो जाता है लस गुने मस और बटा में हो जाता है आपका पहली संख्या, तो ये आपका हो जाएगा चौवन। तो इसको आप क्या कर दीजिए, काट दीजिए, तो नौ से काटेगा तो छः मरतबा में और नौ से ये ऊपर सत्ताईस तीन से, और इसको अगर छः से काट देते हैं, ठीक ना, तो छः दूना बारह, चार छः सत्ते बयालीस, सत्ताईस तिया कितना हो जाएगा इक्यासी। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका आंसर हो जाएगा इक्यावन का डी। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या बावन। प्रश्न संख्या बावन में कहता है कि संख्या बारह पंद्रह इक्कीस का लस क्या होगा? तो बारह पंद्रह और इक्कीस का सॉरी मौसा पूछा जा रहा है कि इसका मौसा क्या हो जाएगा। तो मौसा वैसे जिससे सभी का सभी जो सभी संख्या कट जाए तो तीन हो जाएगा, इसका जो हो जाएगा मौसा हो जाएगा, तो बावन का ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तिरपन फिफ्टी थ्री में कहा जा रहा है किसी धनात्मक पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप क्या है? तो धनात्मक विषम पूर्णांक का हो जाएगा सिक्स क्यू प्लस वन, बाकी बात सम पूर्णांक के रूप में है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या चौवन। प्रश्न संख्या चौवन में कहता है प्रत्येक परिमेय संख्या होती है, तो प्रत्येक जो परिमेय संख्या होती है वह क्या होती है? एक वास्तविक संख्या होती है, ये सही है। प्रत्येक परिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है, चौवन का डी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। बाईस बटा सात है तो बाईस बटा सात एक परिमेय संख्या है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो पचपन का ए हो जाएगा। छप्पन में कहा गया द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है? तो द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या दो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, छप्पन का बी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या संतावन। प्रश्न संख्या संतावन में कह रहा है कि निम्नलिखित कौन बहुपद नहीं है, तो ये आपका बहुपद है और यहाँ पर ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है, ये बहुपद नहीं है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा संतावन का सी। अंठावन में देखते हैं, अंठावन में क्या कहा जा रहा है कि यदि पी एक्स बराबर Q X into G X, यदि पी एक्स बराबर दिया गया है Q X into G X और पी एक्स का घात सात है एवं जी एक्स का घात तीन है, तो पी एक्स बटा में जी एक्स, जी एक्स का घात क्या होगा? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पी एक्स का घात कितना दिया गया है, सेवन दिया गया है और साथ में जी एक्स का घात कितना दिया गया है, थ्री दिया गया है। तो इधर जो आपका बच जाएगा वह पी एक्स बच जाएगा, पी एक्स बटा आपसे जी एक्स पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर जो आपका क्यू जी एक्स का ही घात दिया गया है, तो पी एक्स बटा में जी एक्स, तो पी एक्स का घात सेवन है और जी एक्स का थ्री है, तो फोर बच जाएगा, इसमें कोई बड़ा नहीं था, बी हो जाएगा, फिफ्टी एट का बी हो जाएगा। आगे है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, कहता है यदि बहुपद पी एक्स बराबर एक शून्य एक माइनस दो है तो निम्न से कौन पी एक्स का एक गुणनखंड होगा? तो एक्स प्लस टू जो हो जाएगा इसका एक गुणनखंड हो जाएगा, फिफ्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन संख्या, प्रश्न संख्या साठ, सॉरी ये कितना आ गया, ये आपका हो गया था फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन तो ये दोबारा आ गया है, इसको आगे बढ़ा लेते हैं। तो देखते हैं प्रश्न संख्या साठ। प्रश्न संख्या साठ में कहता है कि यदि बहुपद x square minus four x plus one के शून्य एक अल्फा और बीटा है तो अल्फा इंटू बीटा का मान क्या होगा? तो अल्फा गुने बीटा आपका हो जाता है सी बाई ए, और सी बाई ए तो एक बाई एक, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। साठ का ऑप्शन नंबर बी जो है आपका आंसर हो जाएगा। चलते अगले अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या इकसठ। प्रश्न संख्या इकसठ को देखते हैं। प्रश्न संख्या सिक्सटी वन कहता है यदि भाग एल्गोरिथम ए बराबर बी क्यू प्लस are में ए सैंतीस है, बी फोर है, आर वन है, तो क्यू का मान क्या हो जाएगा? तो एक है आपका कितना है सैंतीस है, जबकि आपको क्या दिया गया है साथ में बी दिया गया है फोर, क्यू की वैल्यू मालूम नहीं है, प्लस में आर की वैल्यू कितना है वन, तो इधर आकर के ये हो जाएगा छत्तीस और छत्तीस में चार से भाग दीजिए क्या हो जाएगा नौ, तो इस तरह से नौ जो हो जाएगा ये क्यू का वैल्यू हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सिक्सटी टू की ओर।
प्रश्न संख्या सिक्सटी टू में कहता है कि एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक कितना है। सुबह भी जो है मॉर्निंग वाला समय में जो है बत्तीस में पूछा गया था जी कितना है। अब आपको पूछा गया है कि एक सौ छप्पन में, ये देखिए इस कुछ नहीं करना था, इस तरह से आपको जो है आपको खंडित कर देना था, ठीक ना। तो ये अठहत्तर आठ दो सोलह सौ पंद्रह हो जाएगा, दो से लगाएंगे फिर तो ये क्या हो जाएगा उनचालीस। तो इस तरह से दो के पावर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो इस तरह से एच का जो आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, बासठ का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तिरसठ। प्रश्न संख्या तिरसठ देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तिरसठ, एक सेकेंड, चलिए प्रश्न संख्या तिरसठ को देखते हैं। तो प्रश्न संख्या तिरसठ में कहता है कौन निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या नहीं है। अपरिमेय संख्या नहीं है तो ये अपरिमेय संख्या है एक, ये भी अपरिमेय संख्या है, ये भी अपरिमेय संख्या है। और इसको देख लीजिए तो ये जो बारह है ये हो जाएगा आपका दो रूट तीन बटा में रूट तीन, तो तीन से तीन कट गया तो ये दो बचे जो कि परिमेय संख्या है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी जो है इसका आंसर हो जाएगा, तिरसठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या चौंसठ की ओर। तो प्रश्न संख्या चौंसठ कहता है कि zero point one zero five का पी बटा में टू के पावर एन गुने फाइव के पावर एम रूप निम्नलिखित में से कौन सा है। तो देखिए अगर इसको हम ऐसे कर देते हैं एक सौ पाँच बटा में आपका कितना चला जाएगा, तो बटा में दशमलव के बाद तीन अंक है तो तीन जीरो चला जाएगा, तीन एक हज़ार हो जाएगा, एक हज़ार। अब इसको हम जब कटता है तो फाइव से काट भी सकते हैं, तो ये इक्कीस से कटेगा और फाइव से इसको काटिएगा तो ये दो सौ हो जाएगा, तो इक्कीस ऊपर रह जाएगा और बटा में आपका क्या हो जाएगा दो सौ, तो ये पच्चीस एक सौ पच्चीस और यहाँ पर देख लीजिए दो चार आठ, तो ये आपका हो जाएगा कौन देख लीजिए पर ये हो जाएगा आठ और पच्चीस हटे दो सौ, ये बी हो जाएगा आपका आंसर, इक्कीस बटा में इतना बी, तो चौंसठ का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या पैंसठ। प्रश्न संख्या पैंसठ में कहता है कि निम्न में कौन परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या कौन है, तो ये एक अपरिमेय संख्या है, ये भी अपरिमेय संख्या है, ये भी अपरिमेय संख्या और ये आपका क्या है परिमेय संख्या है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी जो है आंसर हो जाएगा। ये हम एक स्टूडेंट का क्वेश्चन लिए थे जो कि बहुत ही गलत बनाया हुआ है, लग रहा है जो स्टूडेंट नहीं पढ़ रहा था, लेकिन हम फोटो खींचे थे उसी से। चलिए देखिए ध्यान दीजिए, तो इस तरह से पैंसठ का जो हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। सेंटर पर ही एक स्टूडेंट से लिया गया था। आगे है सिक्सटी सिक्स में निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार शांत है। तो दशमलव प्रसार शांत होना है तो इसमें देख लेते हैं, इसमें अगर इसको खंडित करते हैं तो ग्यारह आ जाएगा, इसका दशमलव प्रसार शांत नहीं होगा। और ये अगर हम पचहत्तर को करते हैं तो इसमें भी थ्री आ जाएगा, तो इस तरह से ये भी दशमलव प्रसार शांत नहीं होगा, इसमें भी आ जाएगा, ये भी नहीं होगा, तो ये दशमलव प्रसार ए जो है इसका शांत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर छियासठ का ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सिक्सटी सेवन।
प्रश्न संख्या सिक्सटी सेवन में कहा जा रहा है कि दो धन पूर्णांक ए और बी के लिए मौस गुने लस बटा में ए गुने बी बराबर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मौस गुने लस और बराबर ए बटा में ए गुने बी, तो मौसा गुने लस बराबर होता है पहली संख्या दूसरी संख्या, अब दोनों बराबर होते हैं तो बराबर को यदि भाग दीजिएगा तो एक हो जाएगा, कट करके तीसरे से ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो सड़सठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। <clears throat> चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या अड़सठ। तो प्रश्न संख्या अड़सठ देखते हैं, एक सेकंड। प्रश्न संख्या अड़सठ में कहता है कि निम्न से कौन सा युग्म सह अभाज्य संख्या है। सह अभाज्य संख्या उसको कहते हैं जिसका जो एच सी एफ क्या हो जाता है, वन हो जाता है। तो इसका देखिए एच सी एफ वन नहीं होगा तो ये नहीं होगा, इसका एच सी एफ भी वन नहीं होगा तो ये भी नहीं होगा, इसका एच सी एफ यदि आप देखते हैं तो ये भी नहीं होगा, जबकि अठारह और पच्चीस का एच सी एफ कितना होता है वन, तो बी हो जाएगा आंसर, अड़सठ का बी हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या उनहत्तर, निम्न में से कौन यौगिक संख्या है। तो निम्न में कौन यौगिक संख्या है, मतलब अभाज्य संख्या है, तो अभाज्य, सॉरी एक सेकेंड देखना है आपका क्या पूछा जा रहा है, यौगिक संख्या पूछा जा रहा है। निम्न में कौन यौगिक संख्या, तो यौगिक संख्या है तो ये तो अभाज्य संख्या सब हो ही गया, ठीक है ना। यौगिक संख्या क्या होना जाएगा, इक्कीस हो जाएगा आपका यौगिक संख्या, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका उनहत्तर का बी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या आपका सत्तर, सत्तर में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या इसमें से कौन है, तो देख लीजिए इकतीस जो है वह सही है, एक अभाज्य संख्या, बाकी बात भाज्य संख्या है, तो डी हो जाएगा सत्तर का डी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या इकहत्तर की ओर। युगपत निकाय इतना और इतना के अनगिनत हल प्राप्त होते हैं यदि, तो सभी बराबर हो जाते हैं तो अनगिनत हल हो जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका इकहत्तर का जो है डी आंसर हो जाएगा। चलते आगे प्रश्न की ओर, इकहत्तर के बाद आगे आपका बहत्तर नंबर प्रश्न। बहत्तर में कहा जा रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में भुजा ए बी और ए सी पर क्रमशः डी और ई, डी और ए बी सी है ये, ए बी सी, इसके बी सी ए, ए बी और ए सी पर डी और ई इस प्रकार स्थित है, डी और ई, डी और ई इस प्रकार से डी समांतर क्या है, बी सी है। यदि ए डी बराबर चार है, ए डी आपका कितना है चार है, और B D X minus X minus चार है, और ए ई आपका आठ है, और ये ई सी आपको दिया गया है थ्री एक्स माइनस नाइनटीन। तो इस तरह से आपको बताना है कि एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो इतना बटा में इतना बराबर इतना बटा में इतना कीजिएगा तो आपका जो है इसका आंसर आ जाएगा। तो उसको सॉल्व कीजिए, तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो आपका जो एक्स की वैल्यू हो जाएगा वो आपका आ जाएगा इलेवन आ जाएगा। तो इस तरह से बहत्तर का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सेवेंटी थ्री। तो प्रश्न संख्या सेवेंटी थ्री में कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर के क्षेत्रफल इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर और उनचास सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि त्रिभुज ए बी सी की ऊंचाई चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर है तो त्रिभुज पी क्यू आर की ऊंचाई कितना हो जाएगा। तो इसमें आपको पी क्यू आर की ऊंचाई पूछा जा रहा है कि इसमें पी क्यू आर की ऊंचाई क्या हो जाएगा।
तो इसमें जो दिया गया है, एक है दिया आपको इक्यासी बटा में क्या दिया गया है, उनचास। और इसमें देखिए एक चीज़ आपसे पूछा क्या गया है, देखिए यहाँ पर आपसे ऊंचाई का अनुपात पूछा गया है, ठीक ना। तो ऊंचाई का अनुपात जो हो जाएगा, ये ऊंचाई का अनुपात पूछा जाए तो इसमें भुजा के सम अथी हो जाएगा। तो इसमें दिया गया है ए बी सी का आपको दिया गया है कितना, फोर पॉइंट फाइव बटा में इसका दिया गया है आपको कुछ नहीं तो एक्स दिया गया है। तो इसको सोल्व कीजिएगा, ठीक है ना, सोल्व कीजिएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, तो इसका जो स्क्वायर हो जाता है, ठीक है ना, ये हो जाता है। तो इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका नौ और ये हो जाएगा सेवन और ये आपका फोर पॉइंट फाइव बट वन एक्स। तो ये दो से क्या हो जाएगा, कट जाएगा, दो गुना हो गया, तो ये एक दो गुना करेंगे तो साढ़े तीन आ जाएगा। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी जो है आपका आंसर हो जाएगा, सेवेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कहता है एक समचतुर्भुज के विकर्ण, एक समचतुर्भुज के विकर्ण छः सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है, तो पर इसकी प्रत्येक भुजा निम्नलिखित में से किसके बराबर होगी। तो समचतुर्भुज आप जानते हैं इस तरह से समचतुर्भुज होते हैं, ठीक है ना, और इसके विकर्ण जो होते हैं समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। तो इस प्रकार से इसके विकर्ण जो है छः और आठ है, इसका मतलब आधा एगो के तीन हो जाएगा, कोई चार हो जाएगा, तो भुजा कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका आंसर हो जाएगा चौहत्तर का सी। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सेवेंटी फाइव। प्रश्न संख्या सेवेंटी फाइव में कहता है कि दो समरूप त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर के परिमाप क्रमशः छत्तीस सेंटीमीटर और चौबीस सेंटीमीटर है। यदि पी क्यू दस सेंटीमीटर है तो ए बी बराबर कितना है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए त्रिभुज ए बी सी है और ये त्रिभुज पी क्यू आर है, A B C P Q R. अब इसमें कहा जा रहा है कि ए बी सी और पी क्यू आर के परिमाप दिया गया है छत्तीस और इसका छत्तीस है और इसका कितना है चौबीस है। ये इसमें आप देख सकते हैं कि यदि पी क्यू दस है, पी क्यू कितना है दस है, पी क्यू आपका कितना है दस है, तो ए बी का वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है, ए बी का वैल्यू आपका जो है वह कितना होगा। तो ए बी का वैल्यू जो है तो इसमें जो हो जाएगा वह जो परिमाप का जो अनुपात होगा वही भुजा का अनुपात हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका छत्तीस बटा में चौबीस बराबर इसको मान लेते हैं एक्स, तो एक्स बटा में आपका हो जाएगा दस। इसको काट दीजिए, बारह तीन छत्तीस, बारह दूना चौबीस और ये दो पचे दस, पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है वह बी हो जाएगा आंसर सेवेंटी फाइव का बी हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या सेवेंटी सिक्स की ओर। कहता है क्या कि एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल इतना है तो उसकी परिमिति क्या होगा। समबाहु त्रिभुज क्या होता है, रूट थ्री बाई फोर गुने भुजा स्क्वायर होता है, ए स्क्वायर बराबर क्या दिया गया है four root three, root three से रूट थ्री क्या हो जाएगा कट जाएगा, तो ए की वैल्यू कितना आ जाएगा आपका फोर आ जाएगा, क्योंकि ये फोर जाकर गुना हो जाएगा, तो ए की वैल्यू फोर हो गया। और परिमिति आपसे चाह रहे थे तीन गुना कर दीजिए, चार तीन बारह हो जाएगा आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी, छिहत्तर का ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सेवेंटी सेवन, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त की कुल परिमिति होगी। तो बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त की कुल परिमिति आपसे पूछा जाए तो अर्धवृत्त की जो परिमिति हो जाता है वो होता है पाई आर प्लस डी। तो पाई की वैल्यू क्या हो जाएगा, बाईस बटा सात, सॉरी पाई के रूप में ही दिया गया है तो यहाँ पर हम लोग पाई के रूप में ही लिख लेते हैं। तो pi r plus two D की जगह टू are भी बोल सकते हैं, तो आर कॉमन लेंगे तो टू प्लस पाई हो जाएगा और आर का वैल्यू डाल दीजिए बारह इंटू टू प्लस पाई, तो बारह into two plus pi option number B जो है यही आपका आंसर हो जाएगा सेवेंटी सेवन का। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सेवेंटी एट। एक वृत्ताकार वलय के बाहरी और भीतरी त्रिज्या क्रमशः कैपिटल आर और स्मॉल are है तो वलय का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो बड़े आर में से क्या करेंगे, छोटे आर को इस क्षेत्रफल को क्या कर देंगे, घटा देंगे। पाई कॉमन लेने पर क्या हो जाएगा, capital R square minus small r square. इस तरह सेवेंटी एट का जो हो जाएगा वह सेवन सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सेवेंटी नाइन। प्रश्न संख्या सेवेंटी नाइन कहता है कि किसी वृत्त के केंद्र में आठ सेंटीमीटर जीवा की लम न्यूनतम दूरी तीन सेंटीमीटर व्यास का मान क्या होगा। क्या कहा जा रहा है कि आपको किसी वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र से आठ सेंटीमीटर, कितने सेंटीमीटर है, एक सेकेंड, ये वृत्त के केंद्र से, ये केंद्र है, इसके आठ सेंटीमीटर जीवा न्यूनतम दूरी तीन सेंटीमीटर है, तो इसकी दूरी कितना दिया गया है, ये तीन दिया गया है, ठीक ना, और ये आठ है तो इसका आधा कितना हो जाएगा चार, इसका मतलब ये जो इस तरह करेंगे तो इसकी त्रिज्या हो जाएगा वह कितना हो जाएगा पाँच। आपसे पूछा क्या जा रहा है व्यास, तो व्यास हो जाएगा आपका पाँच दूना दस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है ये आंसर हो जाएगा सेवेंटी नाइन का। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या एट्टी। प्रश्न संख्या एट्टी अस्सी में कहता है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात नौ अनुपात चार है तो परिधियों का अनुपात क्या होगा। क्षेत्रफल में आर स्क्वायर का अनुपात होता है जबकि परिधि में आर का, इसलिए इसका वर्गमूल कर दीजिए, तीन अनुपात दो जो है आपका ये आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अस्सी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इक्यासी में अब चलते हैं इक्यासी की ओर। इक्यासी में आपको ये क्या करना है, हर का परिमेयकरण करके और आप इसको जो है बना लीजिए। आप तो इसको सोल्व कीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा, cosec theta minus cot theta, तो ऑप्शन नंबर इक्यासी का सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यह कहता है कि एक ऊर्ध्वाधर दीवार की लंबाई और उसकी छाया की लंबाई का अनुपात एक अनुपात तीन है, तो दीवार जो है वह एक है और छाया जो है रूट तीन है। सूर्य का उन्नयन कोण कितना हो जाएगा, तो हम बताए थे कि साठ के सामने वाला जो होता है रूट तीन होता है, तीस के सामने वाला एक होता है, तो इस तरह से बी ये जो है तीस डिग्री जो है इसका आंसर हो जाएगा, तो बिरासी का ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या एट्टी थ्री। प्रश्न संख्या एट्टी थ्री में कहता है कि सेक तीस बटा में कॉसेक साठ का मान जो है वह कितना हो जाएगा, तो सेक तीस को कॉसेक साठ में चेंज कर दिया जाएगा, ठीक ना, तो इस तरह से ये हो जाएंगे एक, कट करके कितना हो जाएगा एक, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न है चौरासी में कहता है टू साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस वन और प्लस टू साइन स्क्वायर कितना है सत्ताईस। तो देखिए इस साइन स्क्वायर को आप कॉस स्क्वायर में चेंज कर दीजिएगा तो टू गुने वन हो जाएगा और प्लस में वन है। फिर नीचे देखिए कॉस स्क्वायर सत्रह है और कॉस स्क्वायर तिहत्तर है, एगो को बदल दीजिएगा साइन में तो थ्री गुने वन हो जाएगा और माइनस टू हो जाएगा, तो टू एक ही थ्री हो जाएगा और थ्री से हो गया वन हो जाएगा, थ्री बाई वन बराबर क्या हो जाएगा थ्री।
ऑप्शन नंबर डी जो है आपका आंसर हो जाएगा चौरासी का ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते अगले प्रश्न के प्रश्न संख्या पचासी में देखो, कहता है यदि कॉस अल्फा प्लस बीटा बराबर जीरो तो साइन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर दिया गया है कॉस अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या दिया गया है, जीरो दिया गया है। तो आप जानते हैं कि कॉस अल्फा प्लस बीटा जब जीरो दिया गया तो कॉस कितना का वैल्यू जीरो होता है, तो कॉस जो होता है वह नब्बे डिग्री का वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि साइन अल्फा माइनस बीटा का वैल्यू क्या होगा, जबकि एक चीज़ है कि यहाँ पर आपको ये अल्फा की वैल्यू जो है वह ज्ञात नहीं है, तो इसको जो क्या करना है, तो इसको यहाँ पर यदि आप सॉल्व कीजिएगा तो ये कॉस नब्बे है, तो इसको अगर आप ए प्लस बी बराबर कितना आ गया, नब्बे आ गया, तो इस तरह से बीटा की वैल्यू कितना हो जाएगा, नब्बे माइनस अल्फा, ठीक ना, तो या अल्फा बराबर हो जाएगा नब्बे माइनस बीटा, इस तरह वैल्यू डालिएगा तो कॉस टू बीटा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पचासी का ऑप्शन नंबर डी। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या छियासी, एटी सिक्स, एटी सिक्स में कहता है कि बिंदु दो माइनस दो का माइनस पाँच में भुज का मान क्या होता है, जो एक्स की वैल्यू हो जाएगा वही हो जाएगा, तो माइनस दो जो हो जाएगा या इसका भुज का वैल्यू हो जाएगा छियासी का ए हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या एट्टी सेवन, प्रश्न संख्या एट्टी सेवन में कहता है कि एक्स अक्ष पर किसी बिंदु का वाई नियामक होता है, तो एक्स अक्ष पर किसी बिंदु का वाई नियामक कितना हो जाएगा, तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक्स अक्ष पर है तो केवल एक्स की वैल्यू, वाई का तो जीरो हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 88, प्रश्न संख्या 88 में कहता है कि बिंदु तीन कॉमा माइनस चार किस चतुर्थांश में स्थित है, तो तीन कॉमा माइनस चार जो होता है ये फोर्थ चतुर्थांश में, एक्स प्लस में वाई माइनस में, ये फोर्थ चतुर्थांश में उपस्थित होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका आंसर हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 89, प्रश्न संख्या 89 कहता है कि एक्स अक्ष से बिंदु इतना, एक्स अक्ष से यानी एक्स अक्ष से बिंदु इतना की दूरी क्या हो जाएगा, तो एक्स अक्ष से आपको बिंदु इतना की दूरी ज्ञात करना है, ये हो जाता है। तो इस अक्ष से दूरी यही इतना ही होगा, इस अक्ष से दूरी जितना कि y का वैल्यू हो जाएगा, तो y की वैल्यू कितना है, फाइव है, तो इस तरह से इसका दूरी जो हो जाएगा एक्स अक्ष से कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, तो एट्टी नाइन का हो जाएगा ए। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन्टी कहता है कि मूल बिंदु से इतना की दूरी क्या हो जाएगा, तो मूल बिंदु से इसका दूरी root under x square plus y square हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी नब्बे का बी हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 91 में कहता है एक हज़ार चक्कर लगाने में एक पहिया अट्ठासी किलोमीटर तय करता है, पहिए का व्यास क्या होगा। तो एक दूरी जो तय करता है इतना चक्कर में लगाने में, तो चक्रों की जो संख्या होती है वह होती है कुल दूरी बटा में परिधि। तो चक्रों की संख्या कितना आपको दिया गया है एक हज़ार, जबकि कुल दूरी कितना है अट्ठासी किलोमीटर है। किलोमीटर को मीटर बदलने के लिए क्या कर देंगे, एक हज़ार से भाग दे देंगे, बटा में आपका हो जाता है परिधि, पहिए की परिधि। इस तरह से एक हज़ार से एक हज़ार जो कट जाएगा तो पहिए की परिधि हो गया आपका अट्ठासी। और आपसे पूछा जा रहा है व्यास, और परिधि होता है पाई डी, तो पाई डी बराबर आपका आ गया अट्ठासी। पाई की वैल्यू यदि बाईस बटा सात डाल देते हैं, डी बराबर एट्टी एट, तो इस तरह बाईस चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, जो डी की वैल्यू है वो अट्ठाईस आ जाएगा।
सी हो जाएगा। नाइन्टी वन का आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन्टी टू। प्रश्न संख्या नाइन्टी टू में कहा जा रहा है कि कॉस नब्बे माइनस थीटा क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा sine theta, option number B जो है ये आंसर हो जाएगा नाइन्टी टू का। अब चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन्टी थ्री कहता है थीटा की वैल्यू पैंतालीस है तो cos square theta minus sine square theta की वैल्यू क्या होगा, तो कॉस स्क्वायर थीटा मतलब साइन कॉस पैंतालीस का वैल्यू भी क्या होता है वन बाई रूट टू होता है, साइन पैंतालीस का वैल्यू भी वन बाई रूट टू ही होता है। दोनों को वर्ग के घटा दीजिए तब जीरो आ जाएगा, क्या आ जाएगा जीरो, तो इस तरह से सी हो जाएगा, नाइन्टी थ्री का सी हो जाएगा आपका आंसर। चलते अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न में कहता है नाइन्टी फोर प्रश्न में कहता है कि निम्नलिखित में किसका मान रूट दो के बराबर है, तो इसे आपको बताना है कि रूट दो के बराबर जो है वह किसका मान है। तो कॉसेक पैंतालीस का जो वैल्यू होता है वह रूट दो के बराबर होता है, तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी जो है इसका आंसर हो जाएगा, नाइन्टी फोर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न अगले प्रश्न में कहता है कि यदि कॉस बत्तीस डिग्री बराबर एक्स है और कॉस अंठावन डिग्री वाई है तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो इस तरह से इसको अगर आप बदलिएगा तो ये साइन जो है ये साइन कितना बन जाएगा, साइन अंठावन बन जाएगा, तो ये साइन हो जाएगा और ये कॉस हो गया, तो x square plus y square की वैल्यू वन होना चाहिए। या फिर यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, ये आपका हो जाएगा कि दोनों का वैल्यू इसमें, अच्छा ये चीज़ कहा गया कि एक्स इक्वल वाई या कि इसमें से क्या होगा ये चीज़, एक सेकेंड ऑप्शन दिखाई देना चाहिए, चलिए ध्यान दीजिए। यहाँ पर कहा जा रहा है कॉस बत्तीस और इधर है आपका कॉस अंठावन, तो कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए जब अभी आप देखिए कॉस के वैल्यू जो होता है थीटा का मान जैसे जैसे बढ़ता है जीरो तीस पैंतालीस साठ, तो थीटा कॉस का मान जो है घटते जाता है, तो आगे बढ़ने पे इसका मान घट जाएगा, इसका मतलब वाई जो है एक्स से छोटा होना चाहिए, वाई एक्स से छोटा होना चाहिए, सॉरी ये वाई एक्स से छोटा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पंचानवे का ए हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन्टी सिक्स। प्रश्न संख्या नाइन्टी सिक्स में आपको कहा गया है कि थीटा की वैल्यू पैंतालीस डिग्री है तो इसका मान क्या होगा, तो टेन पैंतालीस का वैल्यू होता है वन, तो ये आपका हो जाएगा वन, वन का स्क्वायर भी वन होगा। साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस का वैल्यू वन बाई रूट टू हो जाता है और वन बाई रूट टू का स्क्वायर वन बाई टू, तो टू ऊपर चला जाएगा, तो टू है कितना हो जाएगा तीन, ऑप्शन नंबर सी जो है वह आंसर हो जाएगा नाइन्टी सिक्स का। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन्टी सेवन में कह रहा है कि यदि साइन बयालीस बराबर पी है तो साइन अड़तालीस का मान निम्नलिखित में से कौन सा होगा। तो आपको बताना है साइन बयालीस का वैल्यू क्या है, पी है, तो साइन अड़तालीस का मान जो है वह क्या हो जाएगा। तो देखिए साइन आपको बयालीस दिया गया है पी और साइन अड़तालीस का वैल्यू पूछा जा रहा है, तो इसमें जो आपका आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा, इसको अगर सोल्व करते हैं तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी जो आ जाएगा, रूट अंडर वन से पी स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि साइन स्क्वायर बयालीस प्लस कॉस स्क्वायर बयालीस बराबर वन लिखिएगा और साइन स्क्वायर बयालीस की जगह पर पी डाल दीजिएगा, इसको फिर कॉस को साइन में चेंज करके आपको ये आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी संतानवे का। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या नाइन्टी एट। प्रश्न संख्या नाइन्टी एट में कहता है यदि tan theta बारह बटा पाँच है तो साइन थीटा का मान क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर tan theta का क्या होता है लंब, तो आपका पी जो है और बटा में आधार बी जो है ये देख लीजिए आपको ये दिया गया है, ठीक ना।
तो यहाँ पर जो दिया गया है पी बटा में बी, पी आपका बारह हो जाएगा, बी आपका पाँच हो जाएगा, कर्ण आपका कितना जाएगा तेरह। तो लंब बटा में जो हो जाता है कर्ण वही हो जाता है, आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये आंसर हो जाएगा नाइन्टी एट का ऑप्शन नंबर बी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या नाइन्टी नाइन की ओर। प्रश्न संख्या नाइन्टी नाइन में कहा जा रहा है कि tan थीटा बराबर है पी बाई क्यू, तो इसका वैल्यू कितना होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको जो क्या कहा गया है tan थीटा की वैल्यू पी बाई क्यू है, तो साइन थीटा बटा में कॉस थीटा होता है टेन का, तो पी बाई क्यू, इसका मतलब साइन थीटा की जगह पर पी आप समझ सकते हैं, कॉस थीटा की जगह पर क्यू समझ सकते हैं। तो इस हिसाब से साइन थीटा पर पी रखेंगे तो ऊपर में हो जाएगा P square minus Q square और फिर नीचे आ जाएगा आपका पी स्क्वायर प्लस में आ जाएगा क्यू स्क्वायर। तो P square minus Q square और P square plus Q square, option number D जो है आपका आंसर हो जाएगा नाइन्टी नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या सौ। प्रश्न संख्या सौ में कह रहा है one plus cot square theta और one minus cos square theta का वैल्यू जो है वह क्या हो जाएगा, तो one plus cot square theta क्या हो जाता है आपका कॉसेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा और one minus cos square theta हो जाता है साइन स्क्वायर थीटा। तो इस तरह से cosec theta into sine theta one होता है, वन का स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सौ का। तो इससे जो आप अपना जो answer key जरूर मिला लीजिए और ये जो था सेट आई था, ठीक ना, तो आप देख लीजिएगा और आपका कितना सही है ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।